पास्कल्स लो ने जो भी हमें जो भी ठेहरी बताया है ठीक है तो वह basically live example वह हैं कहां ही यूज करते हैं तो वह example लिखते हैं example of Pascal's law पास्कल्स लॉँअ फर्स्ट एक्जाम्पल है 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 इड्रोलिक लिफ्ट और जेक ए यह यह यूज करते हैं यह हम यूज कर सकते हैं कार को ठीक है कार में वेहिकल्स में ठीक है और लिफ्ट दी कार ठीक है तो अभी कार लिफ्ट करने के लिए हाइड्रोलिक की जरूद क्या है मिन्स हाइड्रोलिक जरूद की जरूद क्या है इसमें हम बेश्चिक लिए क्या करते है अट्मस्फेरिक प्रेशर क्रिएट करते है और वेट Magnified Magnified means होता है Increase, ठीक है? और to lift Heavy object Heavy object को lift करने के लिए हमलों use करते हैं, ठीक है? जैसा vehicles को and some heavy materials को, ठीक है? Second हम लिखते हैं Hydraulic Hydraulic Press ठीक है? यह Hydraulic Press है, वो कहां use कर सकते हैं? अगर जैसा कोई metal sheet है उसको हमको अलग-अलग shape देना है, ठीक है? तो हम लोग वहाँ पर use करते हैं तो metal sheet को compress करने के लिए हम use कर सकते हैं, ठीक है? तो to compress to compress metal sheet sheets, ठीक है? ठीक है? ठीक है? Hydraulic hydraulic brakes hydraulic brakes हम कहां use करते हैं car के अंदर, ठीक है? car के अंदर brakes जो apply करते हैं तो उसके हम use कर सकते हैं, ठीक है? used for, used in cars and buses ठीक है? अभी brakes तो normally हम क्या करते हैं? car को रुकाने के लिए काम में आता है, ठीक है? तो brakes जब apply करेंगे तो vehicles क्या होगा, heavy vehicles भी क्या हो जाता है? stop हो जाता है, ठीक है? तो IWX brakes के जरी हम pressure apply करके brakes apply करते हैं, ठीक है? करते हैं झाल